दादी नानी द्वारा बताए गए 30 किचन की टिप्स और ट्रिक्स सबसे पहले है अधिक नमक का इस्तेमाल करने से ब्लेड प्रिशर हाई हो जाता है इसलिए कभी भी खाने में ज्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए नेक्स्ट है अगर आप रेडी मेट सूप पाउडर खरीद रहे हैं तो हमेशा लो सोडियम वाला पैक खरीदे नेक्स्ट है सूप में भूल कर भी लाल मिर्च ना डाले हमेशा काली मिर्च का प्रयोग करे और सूप में मक्षन फ्लेवर के लिए ही डाले नेक्स्ट है जब भी सलाथ काटे कुछ मिनिट पहले ही नमक वनिम्बू डाले इससे सलाथ की ताजगे बनी रहती है नेक्स्ट है जिस चीज का भी सलाथ बनाए टमटर गाजर शुकुंदर सलाथ की पत्तिया नमक मिले पानी से जरूर साफ करे नेक्स्ट है आचर के तेल को भर्वा करेले बैगन भेंडी बनाने में प्रियोग करे नेक्स्ट है बारिस के समय में मीर्च को सरने से बचाने के लिए मीर्च के डंठल तोड़ कर रखे निक्स्ट है लोहे के सामान में जंग लगने पर प्याच को काट कर लगने से जंग हट जाएगी निक्स्ट है चावल को उबालते समय दो से तीन बून्त निम्बू का रस डाल दे चावल चिपकेंगे नहीं और खिले खिले बनेंगे निक्स्ट है दही को अच्छा और जल्दी जमानी के लिए दही को जमाते समय दूद में साबुत हरी मिर्च डाल दे निक्स्ट है आलू को उबालते समय पानी में थोड़ा सा नमक डालने से आलू फटेंगे नहीं और छिलका जल्दी उतर जाएगा निक्स्ट है आलू भुनने से पहले आलू में थोड़ा तेल लगा दे ऐसा करने से आलू जल्दी भुनेंगे निक्स्ट है बैगन भुनने से पहले बैगन में तेल लगा दे ऐसा करने से बैगन का छिलका आसानी से उतर जाएगा सलाथ के प्याज की कड़वाहट निकलने के लिए कटी हुई प्याज में निम्बो का रस डाल दे निम्बो को गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए छोड़ दे इसके बाद निम्बो काटने से ज्यादा रस निकलेगा नेक्स्ट है चीनी के डिब्बे में तीन या चार लॉंग डालने से डिब्बे में छीटी नहीं होती नेक्स्ट है यदि आपके फ्रीज में बद्बू आती है तो आधा कटा हुआ निम्बू रखने से खत्म हो जाएगी नेक्स्ट है मिक्सर के ब्लेट तेज करने के लिए महने में एक बार नमक डाल कर चला दे नेक्स्ट है मिर्च के आचर के डब्बे में थोड़ी सी हींग डालने से मिर्च लंबे समय तक खाराब नहीं होते हैं नेक्स्ट है मुर्चाय हुई या बासी सबजियों को फिर से ताजी करने के लिए ठंडे पानी में निम्मो निचोड कर उसमें सबजिया भिगो दे नेक्स्ट है हरी मिर्च के डंठल को तोड़ कर फ्रीज को मिर्च को फ्रीज में रखन देने से मिर्च जल्दी खराब नहीं होती है नेक्स्ट है भटूरे में खमिर उठाने के लिए उसमें सुखी ब्रेट चूरा करके मिलाए जल्दी खमिर उठेगा सूप को गाड़ा करने के लिए कौन फ्लोर की जगा एक ब्रेट की स्लाइस डाल दे बिना अंडे का सौफ्ट और फ्लॉफी केक बनाने के लिए केक का बैटर पके केले और दही के साथ बनाए निक्स्ट है भूल कर भी ज़्यादा देर की बनी हुई चैना और पोहा मत खाईएगा उससे हमारे शरीर को बहुत ज़्यादा नुक्सन पहुचती है निक्स्ट है भरवा सबजी अबनाते वक्त मसालों में थोड़ा सा भुनी हुई मुमफली का चूरा मिलाने से सबजी स्वादिष्ट और कुरकुरे बनती है निक्स्ट है दुनिया का सबसे ज़्यादा वजन बढ़ाने वाला खाना आलो चिप्स है यानि की चिप्स को खाने से जितना वजन बढ़ता है उतना वजन पिज़ा बर्गर खाने से ही नहीं बढ़ता है नेक्स्ट है चार से छे काजु को पीस कर एक कप दूद में मिला कर पीने से डिप्रेशन का असर कुछ हद तक कम हो जाता है नेक्स्ट है जीन अउर्तों का पेट जादा बढ़ रहा हो तो लहसुन के रस से पेट बर मालिस करे इसे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाएगी नेक्स्ट है अगर शुगर हो तो रोजाना सुभा के वक्त निहार मुह ताजे आवले का रस एक चमल सहद मिला कर स्टेवन करना चाहिए इससे शुगर का मर्ज खत होता है इस तरह से कुछ कुकिंग के टिप्स और ट्रिक्स है धन्यवाद